Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, NTA ने एक public notice जारी किया है जिसके जरिए ये बताया गया है कि अगर कोई student medium of question paper select करता है तो उसको Question paper कौन सी लैंग्वेज में मिलेगा, कौन सा वो मीडियम सेलेक्ट करता है और Question paper उसको कौन सी लैंग्वेज में मिलेगा, इसके बारे में क्लेरिफिकेशन दिया है। हालांकि ये क्लेरिफिकेशन, ये इंफॉर्मेशन बुलेटिन में भी इंफॉर्मेशन दी गई है कि अगर आप medium of question paper select करते हैं तो कौन सी लैंग्वेज में आपको Question paper मिलेगा। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के मन में इसके बारे में डाउट भी था। मेरे पास भी काफ़ी कमेंट्स आते हैं कि हम अगर इंग्लिश सेलेक्ट करते हैं तो हमें Question paper क्या ओनली इंग्लिश में ही मिलेगा, क्या हिंदी सेलेक्ट करते हैं तो हिंदी और इंग्लिश में मिलेगा। तो इस प्रकार के स्टूडेंट को काफ़ी डाउट थे और इन्हीं डाउट के चलते NTA ने ये public notice जारी किया है। तो एक बार देख लेते हैं इस नोटिस में। इस नोटिस में क्लियर ये कहा गया है कि अगर कैंडिडेट इंग्लिश ऑप्ट करता है, medium of question paper English opt करता है, तो उसको जो टेस्ट बुकलेट है वो इंग्लिश में ही मिलेगी, यानी कि ओनली इंग्लिश मीडियम में ही उसको टेक्स्ट बुकलेट मिलेगी। इसके बाद अगर कोई स्टूडेंट हिंदी सेलेक्ट किया है, फॉर्म ऑलरेडी फिल किए जा चुके हैं, तो medium of Question paper अगर किसी स्टूडेंट ने हिंदी सेलेक्ट किया है तो उसको हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर मिलेगा। इसके बाद अगर कोई कैंडिडेट रीजनल लैंग्वेज में, अ, medium of question paper select किया है तो उसको एक तो रीजनल लैंग्वेज में मिलेगा, उसके साथ साथ इंग्लिश में भी मिलेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर कोई स्टूडेंट ओनली इंग्लिश सेलेक्ट किया तो उसको ओनली इंग्लिश में ही मिलेगा, बाकी, अ, इंग्लिश के साथ साथ अगर वो दूसरी लैंग्वेज सेलेक्ट करता है तो उसको रीजनल लैंग्वेज या फिर हिंदी दोनों में मिलेगा। मैं सोचता हूं इस बात को आप समझ गए होंगे। अगर कोई स्टूडेंट हिंदी सेलेक्ट करता है तो हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर मिलेगा, अगर इंग्लिश सेलेक्ट करता है तो ओनली इंग्लिश में ही मिलेगा, और अगर रीजनल लैंग्वेज सेलेक्ट करता है तो उसको रीजनल लैंग्वेज के साथ में इंग्लिश में भी पेपर मिलेगा। ये तीन कंडीशन हैं यहाँ पर। अब इसमें जो medium of Question paper है, मान लो किसी का इंग्लिश है, इंग्लिश सेलेक्ट किया है तो उसको, अ, सभी exam centre पर वो अलाउ, कहने का मतलब ये है कि उसने जो exam centre सेलेक्ट किया है, पहला exam centre सेलेक्ट किया है, तो वो किसी भी स्टेट का हो उसको वहाँ मिल सकता है। वो अगर इंग्लिश और हिंदी किया है तो भी मिल सकता है उसमें। अगर किसी बच्चे ने इंग्लिश और आसामी सेलेक्ट किया है तो उसको आसाम में जो सेंटर हैं वो ही मिलेंगे। इसके अलावा अगर बंगाली सेलेक्ट किया है तो वेस्ट बंगाल, त्रिपुरा और अंडमान निकोबार आइलैंड, ये मिलेंगे। इसके बाद में अगर किसी ने इंग्लिश और गुजराती तो एग्जामिनेशन सेंटर उसका होगा गुजरात, दमन दीव और दादर नगर हवेली। अगर इंग्लिश और कन्नाडा, इसके लिए एग्जामिनेशन सेंटर होगा कर्नाटका। मलयालम के लिए होगा इंग्लिश और मलयालम के लिए केरला और लक्षद्वीप। इसके बाद इंग्लिश और मराठी के लिए इसमें महाराष्ट्र में जो एग्जामिनेशन सेंटर हैं महाराष्ट्र में होंगे। अगर कोई स्टूडेंट ने सेलेक्ट किया है medium question paper English and Marathi select किया है तो। इंग्लिश और उड़ीसा के लिए उड़ीसा में exam centre और इंग्लिश और पंजाबी तो इसके लिए पंजाबी के लिए पंजाब, चंडीगढ़, दिल्ली, न्यू दिल्ली, इसके बाद में इसमें फरीदाबाद, गाजियाबाद, गुड़गांव, मेरठ, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये सारे इंक्लूड हैं। इसके बाद में इंग्लिश और तमिलनाडु अगर कोई तमिल सेलेक्ट करता है तो तमिलनाडु में उसका exam centre होगा इसमें। इसके बाद में तमिलनाडु के लिए इसमें आगे पौंडीचेरी और अंडमान निकोबार आइसलैंड में भी होगा उसका सेंटर। इंग्लिश और तेलुगु के लिए exam centre आंध्रा और तेलंगाना में होगा और उर्दू के लिए ऑल सेंटर जो उर्दू और इंग्लिश के लिए किसी भी स्टेट में सेंटर हो सकता है जो उसने पहले चॉइस दी है। तो ये medium of question paper के अकॉर्डिंग एग्जाम सिटी कहाँ कहाँ होंगे उसके बारे में बताया है। तो इस बार दो ही एग्जाम सिटी लिए गए हैं, एक फर्स्ट एग्जाम सिटी और second. तो स्टूडेंट को तकरीबन फर्स्ट एग्जाम सिटी ही अलॉट हो जाती है इसमें। तो इस प्रकार से ये NTA ने public notice के जरिए ये क्लियर कर दिया है कि अगर कोई स्टूडेंट कौन सा Question paper सेलेक्ट करता है मीडियम, उसी के अकॉर्डिंग उसको उस लैंग्वेज में मिलेगा, कौन कौन सी लैंग्वेज में मिलेगा, ये क्लियर कर दिया। तो ये जानकारी थी medium of Question paper के बारे में। मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।